बच्चों, बीते दिनों हमने धर्म और जादू के बारे में विस्तार से जाना। हमने जाना कि धर्म क्या है, हमने ये भी जाना कि जादू क्या है। और जैसे कि मैंने आपसे पूर्व में कहा था कि मूलतः आपका विषय जो द्वितीय प्रश्न पत्र में आपका है वो है आदिम समाज में धर्म और जादू। परंतु मैंने आपसे कहा था कि बच्चों, आप लोग आदिम समाज में धर्म और जादू तब तक नहीं समझ पाएंगे जब तक आप धर्म की मूल भावना नहीं जानेंगे, जादू की मूल भावना नहीं जानेंगे, जादू क्या होता है जब तक आप ये नहीं समझेंगे तो आप जादू के किस स्वरूप को कौन सी आदिम जनजाति किस रूप में ग्रहण करती है ये आप बिल्कुल भी नहीं समझ पाएंगे। अब मैं विश्वास करती हूँ कि बीते दिनों जितना कुछ हमने पढ़ा समझा, हमने शब्द मैं इसलिए प्रयोग में लेती हूँ क्योंकि मेरा दायित्व तो सिर्फ बोलना है और समझाना है, लेकिन मेरा बोलना और समझाना पूर्णतः अधूरा रह जाता है अगर उसमें आपके मनोभाव सम्मिलित नहीं होते। और मैं ऐसा विश्वास करती हूँ कि अभी हो सकता है कोरोना के कारण या अन्य व्यस्तताओं के कारण आप उतनी प्रतिभागिता मेरे साथ नहीं निभा पा रहे हैं, पर आने वाले समय में आप ये जो भी आपके पाठ्यक्रम से संबंधित जो कुछ भी हम पढ़ और पढ़ा रहे हैं उसको आप सुनेंगे ध्यान से और उसके बाद निरंतर आप उस दिशा की ओर आगे बढ़ते हुए अंतोगत्वा परीक्षा में बहुत अच्छे नंबर प्राप्त करेंगे, ऐसा मैं आशा ही नहीं विश्वास करती हूँ। जैसे कि मुझे ये विश्वास है कि अभी तक हमने जो धर्म और जादू पढ़ा वो आपको समझ में आ गया होगा, इसलिए मैं अब एक अगले चरण की ओर आगे बढ़ रही हूँ जो हमारे पाठ्यक्रम का मूल भाव है कि आदिम समाज में धर्म और जादू। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और इस विषय पर चर्चा करते हैं। यदि हम भारत में हुई अब तक की विभिन्न जनगणना प्रतिवेदनों को देखें, अब देखिए जनगणना प्रतिवेदन हम क्यों देखेंगे कि बिना जनगणना के हम जान ही नहीं पाएंगे कि भारत में कौन-कौन सी आदिम जनजातियां हैं, इसलिए यहाँ जनगणना प्रतिवेदनों को देखने की बात की गई है कि जनगणना प्रतिवेदनों को देखेंगे तो पाएंगे कि उनमें भारतीय जनजातियों का धर्म जीववाद दर्शाया गया है। क्या आपको याद है कि जीववाद क्या है? अब मुझे बहुत खुशी होती कि ये हमारी ऐसी कक्षा होती जहां हम आमने सामने बैठकर बात कर रहे होते, तो आप लोग जब मेरे प्रश्न का जवाब देते तो शायद मैं भी इस चीज़ का संतुष्टि भाव प्राप्त कर पाती कि आप जीववाद का मतलब समझ रहे हैं। पर मैं विश्वास करती हूँ क्योंकि मैंने जीववाद को आपको शायद दो या तीन बार समझाया है, परंतु अपनी संतुष्टि के लिए मैं फिर से समझा देती हूँ कि जीववाद क्या है। जीववाद का सिद्धांत मूलतः इस मनोभाव के साथ जुड़ा हुआ है कि मनुष्य की आत्मा का अस्तित्व मृत्यु अथवा शरीर के नष्ट होने के पश्चात भी बना रहता है। और दूसरा यह है कि मनुष्य की आत्माओं के अतिरिक्त शक्तिशाली देवी देवताओं की आत्माएँ होती हैं जो अमर हैं एवं सांसारिक घटनाओं व मानव जीवन को नियंत्रित एवं निर्देशित करती हैं। तो हमने क्या पढ़ा कि जीवाद आपने समझ लिया, समझ चुके हैं, मतलब मैंने दोहरा दिया आपकी सुविधा के लिए। तो जब हम जनगणना प्रतिवेदनों को देखते हैं तो ये पाते हैं कि अधिकतर अधिकांश जनजातियों का धर्म जीववाद दर्शाया गया है। जीववाद क्या है? ये विश्वास करना कि आत्मा अजर अमर है, शरीर की समाप्ति हो जाती है परंतु आत्मा जीवित रहती है। और दूसरा ये कि देवी देवताओं की भी आत्माएँ हैं जो समस्त प्रकृति पर नियंत्रण करती हैं। ठीक है, तो जीववाद का सिद्धांत किसने दिया था? आपको भली बात याद होगा, मैंने एक एक समाजशास्त्रियों के सिद्धांत के साथ उनके नाम आपको बकायदा याद करवाए थे। तो मैं फिर भी दोहराती हूँ कि जीववाद का सिद्धांत सर्वप्रथम टायलर ने विकसित किया था। जनजातियों का जीववाद धर्म के उस स्वरूप से संबंधित था जिसमें जादू टोना किया जाता है। देखिए, धर्म और जादू के संबंधों को अंतर संबंधित किए बगैर हम आदिम समाज में धर्म और जादू क्या है ये नहीं समझ पाएँगे। इसलिए मैं पुनः बात को दोहराती हूँ कि जनजातियों का जीववाद धर्म के उस स्वरूप से संबंधित है। धर्म के किस स्वरूप से संबंधित है? जिसमें जादू टोना किया जाता है। और यह टायलर के जीववाद से भिन्नता लिए हुए था। हंटन ने जीववाद के स्थान पर आदिवासी धर्म शब्द का प्रयोग सुझाया। किसका प्रयोग सुझाया? आदिवासी धर्म शब्द का। आज कुछ जनजातियां ईसाई हैं, कुछ ने हिंदू धर्म के संस्कारों को अपना लिया है और कुछ जनजातियां जादू टोने में विश्वास रखती हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम। कई जनजातियां आत्मवाद में या आत्मा में विश्वास करती हैं और उनका मानना है कि मनुष्य की मृत्यु के बाद आत्मा जीवित रहती है। ये जीववादी कहते हैं ना। और कभी-कभी आत्मा पुनः लौट कर आती है, ये कौन सा सिद्धांत कहता है? मानववाद कहता है या जीवात्मावाद कहता है ना। तो कोटा, टोडा, ओराव हो जनजाति में मनुष्य का दाह संस्कार दो बार किया जाता है। है ना बड़ी दिलचस्प बात। क्यों? पहला इसलिए कि जिसे हम हरा दाह संस्कार कहते हैं। पहला तो मृत्यु के तुरंत बाद ही किया जाता है, क्योंकि अगर मृत्यु के तुरंत बाद व्यक्ति के शरीर को नहीं जलाया जाएगा तो वो सड़ जाएगा। परंतु दूसरा दाह संस्कार, जिसे सूखा या पक्का दाह संस्कार कहते हैं, वो मृत्यु के बहुत समय के बाद किया जाता है, जब वहाँ रहने वाले व्यक्तियों को विश्वास हो जाता है कि अब व्यक्ति को इस संसार से गए हुए बहुत समय भी व्यतीत हो चुका है, अब व्यक्ति की आत्मा पुनः लौटने के कोई आसार नहीं है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति का दोबारा दाह संस्कार किया जाता है। अब भाई दोबारा दाह संस्कार कैसे किया जाएगा जब व्यक्ति तो पूर्व में ही उसका शरीर जला दिया गया है, तो उसके कुछ मानकों को रखा जाता है जिन्हें दोबारा जलाया जाता है। ये प्रथा किन जनजातियों में व्याप्त है? संथाल, मिर्जापुर के कोखा, छत्तीसगढ़ के कगार और भुजिया, टोडा, ओराव, हो आदि जनजातियाँ आत्मवाद में विश्वास करती हैं। किसमें विश्वास करती हैं? आत्मवाद में। चूँकि जनजातियों का जीवन प्रकृति के बहुत निकट है, विभिन्न प्राकृतिक वस्तुओं को वे आश्चर्य, भय तथा श्रद्धा से देखते हैं। जैसे जल प्रताप को ऊपर से बहुत अचानक से बादल फट जाएँ और पानी गिरने लगे तो वो उसे भयभीत दृष्टि से देखेंगे। अगर प्रकृति में कोई बहुत सुंदर चीज़ घटित हो रही है, इंद्रधनुष बन रहा है, तो उसे वो आश्चर्य से देखेंगे, श्रद्धा से देखेंगे। इसलिए विभिन्न प्राकृतिक वस्तुओं को वो आश्चर्य, भय और श्रद्धा से देखते हैं। भारत में इनमें विभिन्न प्राकृतिक वस्तुओं की पूजा की जाती है। जैसे मुंडा लोग सूर्य को सिंह बांगा, जो कि सबसे बड़े देवता के रूप में पूजे जाते हैं, कि वो पूजा करते हैं। किसकी पूजा करते हैं? सूर्य की। कौन करता है? मुंडा। मुंडा कौन है? जनजाति। इसी तरीके से चाँद, तारों, नदियों एवं वृक्षों की भी पूजा की जाती है। मजुमदार ने, मजुमदार कौन है? प्रसिद्ध मानवशास्त्री, समाजशास्त्री हैं, जिन्हें हम सामाजिक विज्ञानी कहते हैं। मजुमदार ने मुंडा एवं हो जनजाति में बोंगावाद को पाया। किसको पाया? याद रखिएगा, बोंगावाद। क्यों याद रखने को कह रही हूँ? संभवतः इसी में मैं, इसी पर मैं आपको असाइनमेंट दे दूँ। बोंगावाद को पाया, जो मानववाद का एक स्वरूप है। अब आपको याद होगा मैंने आपको मानववाद पढ़ाया था, आपको बताया था कि मानववाद क्या है, और ये भी मैंने बताया था कि मानववाद का सिद्धांत किसने दिया, इसके प्रमुख समर्थक कौन है। याद दिलाऊं आपको? तो इसके प्रमुख समर्थक थे मैक्स मूलर। और मानववाद का सिद्धांत क्या कहता है? मैं पुनः एक बार दिला, याद दिलाती हूँ कि मानववाद का सिद्धांत कहता है कि माना आध्यात्मिक शक्ति है और इसका विकेंद्रित रूप अन्य वस्तुओं में देखने को मिलता है। ठीक है, तो हम क्या पढ़ रहे थे? बोंगा। मैंने आपको क्या याद रखने को कहा था? बोंगावाद, कि मजुमदार ने मुंडा एवं हो जनजातियों में बोंगावाद को पाया, और जो कि मानववाद का मानववाद नहीं है बच्चों, ये ध्यान रखिएगा, मानववाद का एक स्वरूप है। तो हो बोंगा में अलौकिक शक्ति के अशरीरी रूप को देखते हैं, इसका कोई मूर्त रूप नहीं है। किस रूप में देखते हैं? कि इसका कोई शरीर नहीं है जिसे स्पर्श किया जा सके, इसका कोई मूर्त रूप नहीं है। बोंगा स्वरूप में आकर भविष्यवाणी करता है। किसमें आकर? स्वरूप में आकर। दिवा स्वप्नों द्वारा बुरी बातों की पूर्व चेतावनी देता है। बोंगा ही सभी क्रिया शक्तियों का कारण है। इसलिए ये लोग साइकिल, रेल, हवाई जहाज, रेडियो जब कभी अगर इनके संपर्क में आते हैं, अब इसका मतलब ये नहीं कि वो हवाई जहाज में बैठ गए, वो आसमान में हवाई जहाज को उड़ते हुए देखते हैं, किसी को साइकिल चलाते हुए देखते हैं, या अचानक कहीं ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आ गए जिसके पास रेडियो है। इन सभी में बोंगा किसकी शक्ति को मांग, आदिवासी किसकी शक्ति को मांगते हैं? बोंगा की शक्ति को। वो ये मानते हैं कि बोंगा ही सब कुछ इनको संचालित कर रहा है। तो साइकिल की तुलना में रेल और रेल की तुलना में जब वो हवाई जहाज़ देखते हैं और वो साइकिल से तेज क्या चलता है, रेल चलती है, रेल से तेज क्या चलती है, हवाई जहाज़। तो वो ये मानते हैं कि इसमें बोंगा की शक्ति एक दूसरे की तुलना में अधिक है। तो बोंगा क्या है? शक्ति। कैसी शक्ति? अलौकिक शक्ति, जिसका कोई मूर्त स्वरूप नहीं है। ये भविष्यवाणी करती है, दिवा स्वप्नों में आके बुरी बातों की चेतावनी देती है। ठीक है, यहाँ तक आप समझ गए। अब हम आगे बढ़ते हैं। मजुमदार के अनुसार मिर्जापुर की कोराव जनजाति में जीववाद का रूप पाया जाता है। यह जनजाति प्रेतात्मा के कई रूप मानती है। किसके कई रूप मानती है? प्रेतात्मा के। फसल की प्रेतात्मा, मैं कुछ नाम बता रही हूँ आपको, फसल की प्रेतात्मा, पशु की प्रेतात्मा आदि, जो जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में अपनी शक्ति को प्रदर्शित करती है। हंटर ने भारतीय जनजाति धर्म को आत्मवाद की धारणा से उबारा। किसने? हंटर ने। वरना भारतीय जनजाति सिर्फ एक अवधारणा से अभिप्रेरित बहुत अधिक दिखाई दी। वो कौन सी अवधारणा थी? आत्मावाद की। और वे इसे जनजातीय धर्म के नाम से पुकारते हैं। कौन पुकारते हैं जनजातीय धर्म के नाम से? हंटन।
हिंदू धर्म और जनजातीय धर्म इतने घुल मिल गए कि हंटन कहते हैं इन दोनों में विभाजन की स्पष्ट रेखा हम नहीं खींच सकते। ठीक है, अब क्या नहीं खींच सकते? विभाजन की रेखा। क्यों नहीं खींच सकते? क्योंकि हंटन मानते हैं कि भारतीय जनजाति धर्म और आत्मवाद की धारणा से उन्होंने इसको उबारा और उन्होंने कहा कि धर्म और जादू और जनजातीय धर्म और भारतीय धर्म ये आपस में इतने घुल मिल गए हैं, हिंदू धर्म और जनजातीय धर्म इतने घुल मिल गए हैं कि हम इन दोनों के बीच में विभाजन विभाजन की रेखा स्पष्ट नहीं कर सकते। वे यहाँ तक मानते हैं कि वेदों के बाद वाले समय में जो हिंदूवाद पनपा था वह जनजातीय धर्म और उनसे प्राप्त सामग्री के आधार पर ही पनपा था। यह दूसरी बात है कि जनजातीय धर्म को अब तक हिंदू मंदिरों में प्रतिष्ठित नहीं किया गया। इसके लिए उन्होंने भारत के विभिन्न भागों से प्रमाण भी संकलित किए। हंटन का मानना है कि आत्मा के सिद्धांत का उपयोग उत्पादन क्षमता की वृद्धि, नरबलि, नरभक्षण आदि के संदर्भ में किया गया है। इसका उपयोग मृतक के स्मारक, स्वर्ग नर्क, पुनर्जन्म और टोटमवाद जैसे तत्वों की उपस्थिति में किया गया। इससे भारतीय धर्मों के अनेक महत्वपूर्ण पक्षों की भी जानकारी मिलती है। मैं विश्वास करती हूँ यहाँ तक जो मैंने आपको पढ़ाया वो आपको समझ में आया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। वेरियर एल्विन प्रसिद्ध मानवशास्त्री रहे हैं। ये क्या कहते हैं कि भारतीय जनजातियों में हिंदू धर्म इतना घुला मिला है कि इनके बीच अंतर संभव नहीं है। ये बात पहले किसने कही? हंटन ने। तो डॉक्टर घुरिये का तो यहाँ तक मानना है कि भारतीय जनजातियाँ पिछड़े हिंदुओं के समान ही हैं, अतः इन्हें आदिम या जीववादी न कहकर पिछड़ा हिंदू कहना ज़्यादा ठीक रहेगा। अब कुछ समाज वैज्ञानिकों ने, कुछ समाजशास्त्रियों ने, कुछ मानव शास्त्रियों ने डॉक्टर घुरिये के इस मत को थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा कर माना है, अतिशयोक्तिपूर्ण माना है, है ना। परंतु हम इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि आदिम जातियाँ हिंदुओं, ईसाई धर्म प्रचारकों एवं नगरीय प्रभावों के संपर्क में आई हैं, जिससे उनके धार्मिक जीवन में अनेक परिवर्तन हुए हैं। वेरियर अल्विन का मानना है कि यदि जनजातीय लोगों को यह विश्वास हो जाए कि नए देवता की पूजा से उन्हें सामाजिक या वस्तुगत लाभ होगा, तो वो ऐसा इस बात को वो सहज ही स्वीकार कर लेंगे। इसलिए ही उनमें नए धर्मों का प्रवेश हुआ और उनके मूल धर्म का ह्रास हो रहा है। अब ये प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है।
आपके प्रश्न पत्र किस प्रकार से आते हैं? कुछ प्रश्न दो नंबर के होते हैं, कुछ नंबर प्रश्न आपके चार नंबर के होते हैं और कुछ प्रश्न आपके बीस नंबर के होते हैं। ये आप भली भांति जानते हैं और आप तृतीय वर्ष के विद्यार्थी हैं तो आपने प्रथम वर्ष या द्वितीय वर्ष में परीक्षा दी है तो आप लोग जानते ही हैं। अब ये प्रश्न देखिए, इसीलिए बहुत डेप्थ स्टडी, बहुत गहराई से हमारा अध्ययन हमारे लिए बड़ा लाभकारी होता है। जो बच्चे सरसरी निगाह से पढ़ते हैं उन बच्चों के लिए अच्छे अंक प्राप्त करना इसलिए ही कष्टकारी हो जाता है। अब आपसे मान लीजिए प्रश्न पूछा जाए कि क्यों हिंद जो जनजाति हैं, जो आदिम समाज है, उनके मूल धर्म का ह्रास हो रहा है, तो आप चार नंबर के क्वेश्चन में, चार अंकों के क्वेश्चन में आप बहुत सहजता से उत्तर दे सकते हैं। और वो आपका उत्तर क्या होगा कि आदिम जनजातियों के संपर्क में हिंदू और ईसाई धर्म प्रचारक आए हैं एवं नगरीय प्रभावों के भी वो संपर्क में आई हैं, जिनके कारण उनके धर्म में अनेक परिवर्तन हुए। और इसके कारण क्या है कि मनुष्य का एक स्वभाव है, चाहे वो आदिम समाज से जुड़े हुए मनुष्य हों या आधुनिक समाज से, अगर उनको ये भरोसा हो जाए, अगर उनको ये विश्वास हो जाए कि अमुक अमुक कार्य करने से उनको व्यक्तिगत लाभ होगा या सामाजिक लाभ होगा या वस्तुगत लाभ होगा, तो उस तथ्य को, उस बात को वो सहजता से स्वीकार करते हैं। तो यही बात आदिम समाजों पर भी पूर्णतः लागू होती है कि क्योंकि अब वो नवजीवन के संपर्क में आ रहे हैं, नगरीय प्रभावों के संपर्क में आ रहे हैं, जिससे अगर हिंदू जाति या ईसाई धर्म प्रचारक उन्हें विश्वास दिलाते हैं कि आप अगर अपनी पूजा का जो विधि है उसको इस प्रकार से संपर्क करेंगे जैसे हम करते हैं और इससे आपको अमुक अमुक लाभ होगा, तो वो सहजी से स्वीकार कर लेते हैं। इसलिए आप देखते हैं, बहुत सारे अध्ययन भी ये बताते हैं कि भारत में बड़ी तीव्र गति से आदिम समाज से संबंधित लोग अपने धर्म में परिवर्तन कर रहे हैं। बहुत आदिम समाज के लोग ईसाई धर्म को अपना चुके हैं और कुछ उन्हें हिंदू धर्म को भी अपनाया है, और इसीलिए उनमें जब नए धर्मों का प्रवेश हुआ तो उनके मूल धर्म का ह्रास हो रहा है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। धर्म के साथ साथ भारतीय जनजातियों में कई जादुई क्रियाएं भी प्रचलित हैं। कैसी जादुई क्रियाएं प्रचलित हैं? यह क्रियाएं जन कल्याण के लिए होती हैं अधिकतर, परंतु इससे हम मना नहीं कर सकते कि जन कल्याण के होने के साथ साथ कई बार वो अनिष्टकारी भी होती हैं। जैसे अच्छी खेती होने के लिए या संपूर्ण गांव से चुड़ैलों भूतों के प्रकोप को दूर करने के लिए किए गए गुनी द्वारा कार्य संरक्षक जादू की श्रेणी में रखे जा सकते हैं। मैं जानती हूँ, अगर आप मेरे सामने होते तो आप मुझसे प्रश्न ज़रूर से पूछते कि क्या वाकई चुड़ैल होती हैं, क्या वाकई भूत होते हैं? क्या वाकई डायन होती हैं? तो बच्चों, ये एक उलझने वाला प्रश्न है। उलझने वाला प्रश्न कैसा कि हम यहाँ पर तथ्यात्मक बात कर रहे हैं, भावनात्मक बात नहीं कर रहे। तथ्यात्मक बात क्या कि समाजशास्त्र में अगर आपको याद होगा, मैंने आपको जब पढ़ाया या किसी और ने भी अगर आपको पढ़ाया होगा, तो समाजशास्त्र का जो मूल भाव है वो क्या कहता है कि समाजशास्त्र विज्ञान है। और समाजशास्त्र विज्ञान क्यों है? क्योंकि वो ऑब्जेक्टिव स्टडी करता है, वस्तुनिष्ठ अध्ययन करता है। और ऑब्जेक्टिव स्टडी का मतलब क्या हुआ? जो चीज़ जिस रूप में है, जो तथ्य जिस रूप में है, उसी रूप में उसका अध्ययन करना, उसमें आपकी भावनाओं का समावेश नहीं होना चाहिए। तो ये बात जब आएगी कि क्या चुड़ैल होती हैं या क्या भूत होते हैं, तो मेरा उत्तर यही होगा कि ये हम समाजशास्त्र के विद्यार्थी होने के नाते जब आदिम समाजों के संपर्क में आते हैं, उनका अध्ययन करते हैं, तो हम, हमारा अध्ययन क्या है? वस्तुनिष्ठ अध्ययन है। ये आदिम समाज का मानना है कि गांव में चुड़ैल है, भूत है, और उसके प्रकोप से बचने के लिए वो जादू करते हैं, और वो जादू क्या कहलाते हैं? संरक्षक जादू। मैं विश्वास करती हूँ कि आप मेरी बात से संतुष्ट हो गए होंगे। क्यों संतुष्ट हो गए होंगे? कि ये हर जनजाति का, हर जाति का, हर धर्म को मानने वाले का, चाहे वो आधुनिक समाज हो चाहे आदिम समाज हो, सबके अपने अपने विश्वास परंपराएं होते हैं। और धर्म को जब मैं आपको पढ़ा रही थी तो उसकी एक मूलभूत विशेषता जो मैंने आपको बताई थी कि धर्म तर्क से परे है, वहाँ लॉजिक काम नहीं करता, वहाँ अगर कुछ काम करता है तो आपका विश्वास। तो ये क्रियाएं जादू के द्वारा जो की जाती हैं वो पॉजिटिव, सकारात्मक होती हैं कि गांव में अगर किसी चुड़ैल का प्रकोप है या भूत का प्रकोप है, ऐसा उनका विश्वास है, तो उसको दूर करने के लिए या अच्छी खेती करने के लिए जो जादू किया जाता है वो संरक्षक जादू की श्रेणी में आता है। जगसार बाबर की जनजातियों में अप्रैल में एक वार्षिक पूजा होती है। उस समय गांव के चारों ओर एक पतला धागा इस धारणा से फेर दिया जाता है कि गांव का नुकसान ना हो। यह भी संरक्षक जादू है। जहाँ जहाँ बचाव के लिए, स्वयं की सुरक्षा के लिए, उन्नति के लिए, विकास के लिए अगर कोई जादुई क्रिया की जाती है तो वो संरक्षक जादू होता है, जिसे हम सफ़ेद जादू भी कह सकते हैं। ठीक है, तो इसके विपरीत अगर किसी को मारने, उनकी संपत्ति या व्यक्तिगत फसल का नुकसान करने के लिए अगर जादू किया जाता है तो वो क्या कहलाता है? विनाशक जादू कहलाता है। फिर मैं दोहराऊंगी, अगर आप मेरे सामने होते तो मैं तुरंत आपसे पूछती कि सफ़ेद जादू और काला जादू की अवधारणा किसने दी है, परंतु आप मेरे सम्मुख नहीं हैं तो मैं ही इसका उत्तर देती हूँ कि सफ़ेद जादू और काला जादू की अवधारणा मैलिनोवस्की ने दी थी। इसे याद रखिए, क्योंकि कई बार जब आपके दो अंक का प्रश्न आता है तो आपसे पूछा जाता है सफ़ेद जादू क्या है, ये अवधारणा किस मानवशास्त्री ने दी। ठीक है, तो आपको सफ़ेद जादू में क्या लिखना है कि ये संरक्षक जादू है और मूलतः ये स्वयं के बचाव के लिए और अपने विकास के लिए किया जाता है और ये अवधारणा मैलिनोवस्की ने दी। ठीक है, परंतु अगर कि इसके विपरीत किसी को मारने, उनकी संपत्ति या व्यक्तिगत फसल का नुकसान करने के लिए जो जादू किया जाता है वो विनाशक जादू होता है। और विनाशक जादू क्या करता है? नुकसान करता है। तो इसे हम काला जादू भी कह सकते हैं। तो देखिए आप कैसे याद करेंगे, अगर आप यहाँ इस रूप में काला जादू या सफ़ेद जादू की बात करेंगे तो ये क्या होगा? मैलिनोवस्की ने जो आ, बात कही है। और अगर हम संवर्धक जादू, संरक्षक जादू या विनाशक जादू की बात करते हैं तो ये श्यामचरण दुबे ने ये भेद या जादू के विभेद बताए। ठीक है, अब हम बात करते हैं इसके विपरीत जो मैंने आपको बताया, माने संपत्ति या व्यक्तिगत फसल का नुकसान करने के लिए जो जादू किया जाता है वो विनाशक जादू कहलाता है। छत्तीसगढ़ में टोन ही इसी श्रेणी में आते हैं। यह जादुई क्रियाओं में स्त्री की विशेष श्रेणी मानते हैं। उनमें ये मान्यता है कि समाज में विशेष साधनों के द्वारा विनाशक शक्ति प्राप्त कर लेती हैं। इनकी शक्ति यहीं तक मानी जाती है कि ये सोए हुए व्यक्ति का खून चूसकर उसे मृत या जीवित बना देती हैं। अब मुझे पता है कि इस वक्त भी आप मुझे प्रश्नवाचक चिन्ह से देख रहे हैं कि क्या ये संभव है कि कोई शक्ति सोए हुए व्यक्ति का खून चूस ले या फिर भूख बढ़ाने के लिए हैजा फैला दे या बच्चे के कोमल मांस को खा ले। तो वही ये सारी फिर हम कहेंगे हम वस्तुनिष्ठ अध्ययन कर रहे हैं और ये सब आदिम समाज में आदिम जो जनजातियां हैं उनकी मान्यताएं हैं। तो सफ़ेद जादू या संरक्षक जादू जिसका उद्देश्य सामूहिक कल्याण है, सार्वजनिक रूप से संपादित किया जाता है। इसके विपरीत काला जादू या अनिष्टकारी जादू प्रायः व्यक्तिगत स्तर पर किया जाता है और सामान्यतः जो ज़्यादा गोपनीय होता है। तो संक्षेप में हम क्या कह सकते हैं कि जनजातियों में धर्म और जादू टोने के माध्यम से जीवन में पैदा होने वाले अनेक समस्याओं को सुलझाने की कोशिश की जाती है और उसी के माध्यम से वास्तविक जगत और अदृश्य जगत के बीच संतुलन बनाए रखने और संबंध स्थापित करने की कोशिश की जाती है। तो बच्चों, मैं विश्वास करती हूँ आज निरंतर प्रयास करने के बाद जो हमने अपना आपका द्वितीय प्रश्न पत्र का एक बहुत महत्वपूर्ण जो आपका टॉपिक था कि आदिम समाज में धर्म और जादू, उसको हमने पूर्ण कर लिया। अब कल से हम एक नया टॉपिक शुरू करेंगे, क्या करेंगे उसके बारे में हम कल चर्चा करेंगे। अब इस पूरे जो बातें मैंने समझाई है इसके मैं आपके को पीडीएफ नोट्स तो मैं आपको उपलब्ध कराऊंगी। आशा करती हूँ इसे भी आप ध्यान से सुनेंगे, उसे भी पढ़ेंगे और अपने असाइनमेंट्स को भी पूरा करेंगे। अपना ध्यान रखिए, बहुत पढ़िए और उन्नति कीजिए। बहुत बहुत।